ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जानेंगे धनु राशि के जातकों का कैसा रहेगा जून का महीना। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्या उपाय करें तो जो भी मुश्किलें आने वाली हैं वो टल जाएंगी जून के महीने में और आप सफलता प्राप्त कर सकेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ इस महीने जिस भी जातक का जन्मदिन है आपको ढेर सारी शुभकामनाएं जन्मदिन की। आइए जानते हैं आपके राशि का हाल कैसा रहने वाला है। धनु राशि के जातकों पर अभी साढ़े साती का प्रभाव चल रहा है, जिसकी वजह से आपके कुटुंब में कुछ समस्याएं रह सकती हैं और आपको मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। आपको धन के मामले में इस दौरान अच्छी सफलता मिलेगी और आप धन अर्जित कर पाने में सफल होंगे। आपकी राशि का स्वामी वक्री अवस्था में है, जिसके कारण आपको स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा तथा खान पान की आदतों पर भी नियंत्रण रखना होगा। आपको इस महीने अत्यधिक भोग विलास की आदत से बचना होगा और मर्यादित आचरण करना चाहिए, बेहतर रहेगा आपके लिए। आपको सलाह है कि व्यर्थ में किसी अन्य के झगड़े में इस महीने हाथ मत डालिएगा, किसी के व्यर्थ के प्रपंच में मत पड़िएगा, इसमें दिक्कत बढ़ने की संभावना होगी। महीने के बाद वाले पंद्रह दिन में आपको कानून के विरुद्ध जाकर के कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए, नहीं तो परेशानी उठानी पड़ सकती है। कुल मिलाकर के यह महीना आपके लिए बेहतर रहेगा और संतान को भी बेहतर परिणाम मिलेगा, बस सावधानी रखिएगा। तो उपाय की बात कर लेते हैं कि क्या उपाय करेंगे तो ये महीना आपके लिए बेस्ट हो जाएगा। शनिवार के दिन छाया पात्र का दान कीजिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। या फिर एक पीपल का पेड़ लगा दीजिए इस महीने, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो भी मुश्किलें आनी हैं वो टल जाएंगी। तो ये इस महीने का राशिफल रहा आपके लिए। हर महीने के सटीक राशिफल को सबसे पहले देखने के लिए आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से आपके लिए नई वीडियो लेकर के आते रहते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेम्बर्स, दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी सटीक राशिफल मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें। प्रेम से कमेंट में लिखें ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।